नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोग को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ भूगोल चैप्टर चार, आंकड़ों का प्रक्रमण एवं मानचित्रण में कंप्यूटर का उपयोग पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, नीचे दिए गए चार विकल्पों में से सही उत्तर को चुनिए। राज्य मध्य प्रदेश, गोवा, कर्नाटक, बिहार, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। लौह अयस्क उत्पादन प्रतिशत में तेईस दशमलव चौवालीस, इक्कीस दशमलव बयासी, बीस दशमलव पंचानवे, सोलह दशमलव अट्ठानवे, सोलह दशमलव तीस, जीरो दशमलव पैंतालीस, जीरो दशमलव जीरो चार। क्वेश्चन नंबर एक, निम्नलिखित आंकड़ों के प्रदर्शन के लिए आप किस प्रकार के ग्राफ का उपयोग करेंगे? क रेखा, ख बहुदंड आलेख, ग वृत्त आरेख, घ उपयुक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर दो, राज्य के अंतर्गत जिलों का प्रदर्शन किस प्रकार के स्थानिक आंकड़ों द्वारा होगा? क बिंदु, ख रेखाएं, ग बहुभुज, घ उपयुक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर तीन, एक वर्ग सीट के सेल में दिए गए सूत्र में वह कौन सा प्रचालक है जिसका पहले परिकलन किया जाता है? क प्लस ख माइनस ग भाग घ गुणा। क्वेश्चन नंबर चार, एक्सेल में विजार्ड फंक्शन आपको समर्थ बता बनाता है। क ग्राफ रचना में, ख गणितीय और सांख्यिकीय क्रियाओं को करने में, ग मानचित्र आलेखन में, घ उपयुक्त में से कोई नहीं। उत्तर क्वेश्चन नंबर एक ख बहुदंड आलेख, क्वेश्चन नंबर दो ग बहुभुज, क्वेश्चन नंबर तीन ग, क्वेश्चन नंबर चार क ग्राफ रचना में। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में दीजिए। नंबर एक, एक्सेल में विजार्ड फंक्शन आपको समर्थ बनाता है। उत्तर, एक्सेल में विजार्ड फंक्शन के द्वारा चार्ट जिसमें दंड आरेख प्रमुखता से बनाए जाते हैं। इसके अलावा रेखा ग्राफ, आयत, चित्रों आदि भी बनाए जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दो दो एक कंप्यूटर के विभिन्न भागों की हस्तेन विधियों की तुलना में कंप्यूटर के प्रयोग के क्या लाभ हैं? उत्तर, विभिन्न प्रकार के आलेख, आरेख, चित्र, ग्राफ व मानचित्रों के निर्माण में आंकड़ों के प्रक्रमण तथा उनकी रचना में कंप्यूटर के प्रयोग ने समय की बचत की है। साथ ही त्रुटि होने संभावना की कम रहती है, जबकि हस्तेन विधि से इसमें काफ़ी अधिक समय लगता है तथा त्रुटि की संभावना बनी रहती है। क्वेश्चन नंबर तीन, आंकड़ा प्रक्रमण और प्रदर्शन की हस्तेन विधियों की तुलना में कंप्यूटर के प्रयोग के क्या लाभ हैं? उत्तर, आंकड़ों के प्रक्रमण और प्रदर्शन की हस्तेन विधियों में समय अधिक लगता है तथा त्रुटियों की संभावना बनी रहती है, जबकि कंप्यूटर की मदद से आंकड़ों के प्रक्रम प्रक्रमण व प्रदर्शन के सम, में समय कम लगता है तथा उनमें सटीकता का प्रतिशत उच्च रहता है। क्वेश्चन नंबर चार, वर्कशीट क्या होती है? उत्तर, भूगोल में कंप्यूटर के अनुप्रयोग में एम एस एक्सेल एक महत्वपूर्ण सॉफ्टवेयर है। एम एस एक्सेल को स्प्रेडशीट प्रोग्राम भी कहा जाता है। स्प्रेडशीट एक आयताकार पेज होता है जिसे कार्यविधि पत्र वर्कशीट कहते हैं, जिसमें सोलह तीन सौ चौरासी पंक्तियाँ तथा दो सौ छप्पन स्तंभ होते हैं। स्तंभों को अंग्रेजी के अक्षर ए बी सी डी आदि पहचान दी जाती है, जबकि पंक्तियों को संख्या एक दो तीन चार इत्यादि पहचान दी जाती है। एक पंक्ति और एक स्तंभ के संयोजन से एक सेल का निर्माण होता है, जिससे जिसमें प्रति प्रविष्टियां अंकित की जाती हैं और इन्हें सुरक्षित करने के लिए उपयुक्त नाम दे दिया जाता है। जरूरत पड़ने पर इनको पुनः खोल खोलकर कार्य समाधान कर सकते हैं। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 125 शब्दों में दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक, स्थानिक व गैर स्थानिक आंकड़ों में क्या अंतर है? उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। उत्तर, स्थानिक आंकड़ों किसी स्थान के भौगोलिक व सांस्कृतिक लक्षणों को प्रतिनिधित्व करते हैं। इनको मानचित्र पर प्रदर्शित करने के लिए बिंदु रेखाएं तथा बहुभुज का प्रयोग करते हैं। विद्यालय, अस्पताल, कुएं, नलकूप, कस्बे व गांव जैसे लक्षणों को बिंदुओं के द्वारा सड़कों, रेलवे लाइनों, नहरों, नदियों, शक्ति व संचार पथों को रैखिक प्रदर्शन द्वारा तथा प्रशासकीय इकाइयों जैसे देश, जिले, राज्य व खंड भूमि उपयोग प्रकारों, तालाबों, झीलों आदि लक्षणों को बहुभुज विधि से प्रदर्शित करते हैं, जबकि गैर स्थानिक आंकड़े गुण न्यास को प्रदर्शित करते हैं। जैसे आपके पास अपने विद्यालय की स्थिति दर्शाने वाला मानचित्र है, तब आप विद्यालय का नाम, कक्ष संख्या, कक्षा में विद्यालय की अनुसूची, पुस्तकालय, प्रयोगशालाओं, उपकरणों इत्यादि की सुविधाओं और संबंधित सूचनाओं को सम्मिलित कर सकते हैं। इसमें आप महसूस करेंगे कि आप स्थानिक आंकड़ों के विशिष्ट गुणों की व्याख्या कर रहे होते हैं। इस तरह आप स्थानिक आंकड़ों के गुण न्यास की व्याख्या कर रहे होते हैं, जिसके कारण यह गैर स्थानिक आंकड़े कहलाते हैं। नंबर दो, भौगोलिक आंकड़ों के प्रकार कौन से हैं? उत्तर, भौगोलिक आंकड़ों को वर्ग दो वर्गों में रखा जाता है, स्थानिक स्थानिक आंकड़े तथा गैर स्थानिक आंकड़े। इनका वर्णन पहले ही प्रश्न एक में किया जा चुका है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.